हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे chawal ki kheer। बचपन की याद आ गई ना फ्रेंड्स? तो चलिए फटाफट से इस खीर को बनाना स्टार्ट करते हैं। देखिए, हमने गैस पे एक कढ़ाई चढ़ा दी है। कढ़ाई थोड़ी बड़ी होनी चाहिए। और इसमें मैंने फुल क्रीम, मतलब दूध के ऊपर जो मलाई रहती है उन सबको भी मैंने निकाल लिया है। और ये पूरा एक लीटर दूध है। देखिए, हमारा दूध जो है वो उबलने लगा है। हमें मीडियम आंच पे इस दूध को आधा करना है। जब इसकी आधी मात्रा हो जाए तब हम इसमें कुछ करेंगे, तब तक हमें कुछ भी नहीं करना है। बस आंच को मीडियम कर दीजिए और बीच-बीच में चलाते रहिए। किनारे पे ये जो लगता है इसको आप छुड़ाते रहिएगा। इसके लिए मैंने देखिए एक लीटर के लिए मैंने एक मुट्ठी चावल लिया है। चावल को अपनी मुट्ठी से आप नाप कर ही लीजिएगा। एक लीटर दूध के लिए सिर्फ एक मुट्ठी चावल। और मिक्सर में मैंने इसको इस तरीके से चला लिया है। देखिए, बहुत पिसा भी नहीं है, बस बारीक हो गया है। और मैंने ये कुछ केसर के धागे लिए हैं, इसको अब हम इसमें डाल देते हैं। दूध हमारा कुछ गाढ़ा हो गया है। दूध केसर को हम पहले से इसलिए डाल दे रहे हैं कि इसमें अच्छा सा कलर आ जाए। देखिए, हमने चावल को अच्छी तरीके से धुल लिया है। धुल के अब हम चावल को भी डाल देंगे, क्योंकि एक लीटर दूध जब आधा लीटर बच जाए तभी ये प्रोसेस करिएगा। देखिए, हमारा दूध जो है वो काफ़ी हद तक गाढ़ा हो गया है। अब इसमें हम चावल डाल दिए हैं और उसको भी मीडियम आंच पे पकाना है। इसके लिए हमने चार इलायची ली है। आप चाहें तो रोज एसेंस, गुलाब जल कुछ भी डाल सकते हैं। आप अपनी पसंद के हिसाब से इसमें कुछ भी डाल दे सकते हैं। हमें इलायची पसंद है इसलिए हमने इसमें इलायची डाला है। तो मैंने चार इलायची को अच्छी तरीके से कूट के इसमें मिला दिया है। आप चाहें तो इलायची पाउडर भी लेके मिला सकते हैं। और इस तरीके से मीडियम आंच पे इसको चलाते रहिए। लगातार चलाने की भी ज़रूरत नहीं है, बस ध्यान रखिए कि दूध हमारा बहने ना पाए। हमने इसमें कुछ ड्राई फ्रूट ले लिए हैं। देखिए, मैंने काजू और बादाम ले लिया है। ये भी आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, जो आपको पसंद हो आप वो डाल लीजिएगा। तो हमने इसको भी डाल दिया है ताकि ये भी अच्छी तरीके से इसमें पक जाए। आंच को मीडियम ही रखिएगा और इस तरीके से किनारों को छुड़ाते हुए चलाते रहिएगा।
देखिए, खीर हमारी काफ़ी हद तक पक चुकी है। परफेक्ट। देखिए, खीर हमारी बिल्कुल बनके तैयार हो गई है। अब इस स्टेज पे हम गैस को कर देंगे ऑफ़ और खीर को कर लेंगे सर्व, क्योंकि खीर जो है वो ठंडी सर्व की जाती है ना तो हम इसको कढ़ाई से निकाल के फ्रिज के अंदर रख देंगे और ये पूरी तरीके से ठंडी हो जाएगी। जब पूरी तरीके से ठंडी हो जाए तभी इसको सर्व करिएगा। ठंडी खीर खाने का मज़ा ही कुछ और होता है है ना। बहुत इससे ज़्यादा गाढ़ा बिल्कुल मत करिएगा, नहीं तो बहुत ही ज़्यादा जम जाएगी। देखिए, हमने खीर को सर्व कर लिया है। अब हम इसके ऊपर थोड़े से ड्राई फ्रूट डाल देंगे। ये भी आप अपने हिसाब से अपनी पसंद के अनुसार डाल सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो वो डाल दीजिएगा। फ्रेंड्स, अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर किया है तो thank you so much. Video पसंद आई हो तो फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा, और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। Thank you so much. मिलते हैं नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। Bye bye.